मैंने देखा भैया वजूद के साथ ज़्यादा ही शेयर भाग रहा है, तो मैंने वहाँ समझाने वाली वीडियो बनाई, नहीं किसी को एग्जिट नहीं किसी को एंट्री कराने वाली वीडियो बनाई है। वहाँ पर मैंने कई उसके तथ्य आपको समझाए भैया। अगर और आप देख रहे हैं deep search 6, आज बात करेंगे IREDA की और बात करेंगे सर Waaree Renewable टेक्नोलॉजी की। सर देखो सर, इन सब की बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमें थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा और आगे की दृष्टि हमें थोड़ी सी फार्मा के शेयरों में लगानी पड़ेगी। बीते दिनों जैसे सिंगापुर से एक न्यूज़ निकल कर आई थी कोविड की, उसने थोड़ा सा ढिलाया, पर आपको यकीन होना चाहिए, यानी आपको पता होना चाहिए कि भैया कोविड जो है, जो नया वेरिएंट आ रहा है ओमिक्रॉन का सब वेरिएंट जो है फ्लट, उसने इंडिया में दस्तक दे दी है। तो ये मुझे आपको बताना था कि ये कोविड की न्यूज़ जो निकल कर आ रही है, यहाँ से फार्मा के शेयरों में थोड़ा सा आपको अपना ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कोविड की न्यूज़ आना और अभी एंट्री भारत में करना, धीरे धीरे इसकी क्या विस्तार होगा या ख़त्म हो जाएगा या थोड़ा बढ़ेगा, वो तो आगे की बात है। पर यहाँ से हमें ये पता लग गया है कि नया वेरिएंट जो है ओमिक्रॉन का, वो दस्तक दे चुका है। ये एक न्यूज़ है, इसको थोड़ा सा अलग तरीके से आपको समझना पड़ेगा। वैसे चुनाव जो 4 जून के रिजल्ट के माध्यम से तो मार्केट चल ही रही है ना, उतार चढ़ाव में वो तो चल ही रही है। उसके बारे में मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से आज अपने दूसरे चैनल पर समझा दिया है। जिसको ONGC को समझना है, काम को समझना है, वो sarthak Bazar se चैनल पर वीडियो देख लेना, बड़ी डिटेल पर वीडियो बनाई है ONGC पर। टारगेट भी 390 रुपये के निकल कर आ रहे हैं ONGC के। अच्छा रिजल्ट दिया है, अच्छा उसने प्रॉफिट किया है, उसके बाद अच्छी रणनीतियाँ उसके अंदर बन रही है, कृपया उसे भी देख लेना वीडियो को। और मोरपैन लैब पर आपके लिए एक वीडियो बनाई है, दूसरा सुजलॉन एनर्जी की तेज़ी के ऊपर वीडियो बनाई है, कृपया आप उसे भी देख सकते हो। देखो सर, Waaree Renewable जो एक कंपनी है, इसके बारे में जब मैंने एनालाइज की और काफ़ी दिनों से लोग कह रहे थे इस पर वीडियो बनाने के लिए, तो मैंने बीते हफ्ते अपने दूसरे चैनल sarthak Bazar se मैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाई। उस वक्त शेयर अपर सर्किट में ही था, 2490 या 2425-26 रुपये करीब का उस टाइम वो शेयर चल रहा था। और मैंने देखा भैया वजूद के साथ ज़्यादा ही शेयर भाग रहा है, तो मैंने वहाँ समझाने वाली वीडियो बनाई, नहीं किसी को एग्जिट नहीं किसी को एंट्री कराने वाली वीडियो बनाई है। वहाँ पर मैंने कई उसके तथ्य आपको समझाए भैया अगर इस तरीके से वर्क होता इससे भी और बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, उनके अंदर उनके शेयर प्राइस वहाँ पर क्यों नहीं है। हमें सारी चीज़ देखनी चाहिए, जो चीज़ ज़्यादा हाईलाइट होती है भैया उसकी रणनीतियों को समझकर हमें चलना पड़ेगा।
दो हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये से शेयर गिर रहा था और जब मैंने वीडियो बनाई उस टाइम अपर सर्किट में था, उस टाइम मैंने उसकी गतिविधि आपको समझाई। फिर किसी एक व्यक्ति ने मुझे कमेंट किया कि मैंने पाँच लाख शेयर ले लिए हैं। किसी ने कुछ बोला, किसी ने कुछ बोला, कुछ समझ गए। आज शेयर अट्ठारह सौ चौरासी रुपये में है। क्या मायने इसके? क्या मैं आपको कुछ गलत इन्फॉर्मेशन देता हूँ? मैं तो खरीदने बेचने की चीज़ें नहीं समझाता, मैं तो आपको आगाह करता हूँ। उनतीस सौ नब्बे रुपये से अगर अट्ठारह सौ चौरासी को घटा दे तो करीब करीब ग्यारह सौ रुपये करीब का नीचे है शेयर। और मैंने उस वक्त भी कहा था कि जिसने उनतीस सौ में शेयर को ख़रीदा होगा, उससे ऊपर ख़रीदा होगा, वो आज टेंशन में होगा। फिर भी कुछ लोग इस तरीके से जब कहते हैं कि पाँच लाख लगा दिए, दस लाख लगा दिए, भैया हम अपने में कंपटीशन नहीं कर सकते किसी को, हमें एनालाइज करनी आनी चाहिए। और आज भी लोअर सर्किट में शेयर है, कल भी लोअर सर्किट में था जहाँ जहाँ तेजियाँ थी। क्यों ऐसे? क्या आपके हमारे पैसे कीमती नहीं हैं? क्या हमारे आपके पैसे मेहनत के नहीं हैं? और जब आपके और मेरे पैसे मेहनत के हैं तो फिर हम उसकी दृष्टि को और अलग तरीके से क्यों नहीं उसमें इन्वेस्टमेंट करते? हम हम क्यों देखते हैं कि जो शेयर भाग रहा है और सब उसकी वीडियो बना रहे हैं, हम उसे खरीद कर बैठ जाते हैं। उसके फंडामेंटल, उसकी हर एक चीज़ हमें चेक करनी चाहिए। अब ये नहीं कह रहा हूँ कि शेयर ख़राब है, मैं रणनीति आपको बता रहा हूँ कि वहाँ से भी शेयर आज लोअर सर्किट में बंद हुआ है। कल को खोले बंद हो ये मुझे नहीं पता, लेकिन अगर आप मेरी वीडियो को एक्चुअल तरीके से देखोगे तो बचने वाली चीज़ें वहाँ पर दिखेंगी। इसलिए कह रहा हूँ इन्वेस्टमेंट करना है, कुछ अच्छे अच्छे शेयरों पे इन्वेस्टमेंट करने की चीज़ें देखें, जिसमें से आता है IREDA, आता है IREDA, I R E D A, यानी कि Indian renewable energy development limited company. ये एक ऐसा कंपनी है जो सार्वजनिक क्षेत्र की यानी गवर्नमेंट क्षेत्र की एक ऐसी एन बी एफ सी कंपनी है जो हरित ऊर्जा में लोन देती है, फाइनेंस करती है। पूर्णतया ये एक ऐसी कंपनी है जिसका उद्देश्य ग्रीन एनर्जी की तरफ ही बढ़ने का है, यानी कि ग्रीन एनर्जी के अलावा ये और कोई सेक्टर में अपना इन्वेस्टमेंट नहीं करती है। IREDA, बीते दिनों IREDA के ऊपर जो आरबीआई की चीज़ें आई थी वहाँ से भी ये गिरा था। पर हमने क्या चीज़ देखी कि कंपनी जब ग्रीन एनर्जी पर इतना वजूद रखती है और आने वाला समय ग्रीन एनर्जी पर है, तो वाकई ये कंपनी एक बेस्ट है। पूर्णतया हरित ऊर्जा में वर्क करना कंपनी की मंशा को जताता है कि आने वाला समय और ज़्यादा वर्क ग्रीन एनर्जी में होने वाला है। पीएम कुसुम जो योजना थी सूर्योदय वाली, उसके अंदर भी इसकी कुछ कुछ भूमिका है।
कंपनी उन वित्तीय सहायता, उनको वित्तीय सहायता प्रदान करती है जो ग्रीन एनर्जी के लिए वर्क कंपनियां करती हैं। तो ये एक वैल्यूबल शेयर है और जो आगे बढ़ता ही जाएगा जहां जहां ग्रीन एनर्जी पर वर्क होता जाएगा। ज़्यादा फोकस इंडिया का किस पर है? ग्रीन एनर्जी की तरफ है। और जब ये ग्रीन एनर्जी की तरफ अपनी लोन देती है, फाइनेंस करती है, तो इसका ऑटोमेटिक अपने आप में बढ़ना अलग तरीके से है। जिस तरीके से देश में ग्रीन एनर्जी की वृद्धि हो रही है और उसको सहारा देने के लिए IREDA जो है वर्क करता है, और इसी तरीके से वो चाह रहा है कि वो कहीं ना कहीं FPO और लेकर आए, यानी कि वो अपनी इक्विटी पूंजी को और बढ़ाना चाहता है और इसके लिए वो FPO लाने वाला है। दिसंबर 2023 में कंपनी का आईपीओ आया था और अब कंपनी ने कहा है कि इसी चालू वित्तीय वर्ष में ये FPO ला रहे हैं जो करीब चौबीस हज़ार करोड़ रुपए करीब का होगा। और ग्रीन एनर्जी पर जब वर्क हो रहा है तो वो कह रहे हैं भैया यही एक मौका है। ये कह रहे हैं भैया हम कर्जा तो पैसा तो कहीं से भी ले लेंगे, लेकिन वो चाहते हैं कि अपनी इक्विटी पूंजी को बढ़ाकर FPO लाकर चौबीस हज़ार करोड़ रुपए वो जुटाएं। भैया इस चालू वित्तीय वर्ष में चौबीस हज़ार करोड़ का FPO कंपनी ला रही है और इसी चालू वित्तीय वर्ष में कंपनी ने तीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा हरित ऊर्जा के लिए उधार देने वाली जो ये फाइनेंस करती है उसकी रणनीति बना रखी है, यानी कि ये तीस हज़ार करोड़ का इस तरीके से अलग-अलग कंपनियों को लोन देगी। यहाँ से क्या समझ में आया है? यहाँ से ये समझ में आया है कि अगर ग्रीन एनर्जी पे ज़्यादा वर्क होगा तो ये उसको वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। तो क्या है ये? ये एक वैल्यूबल शेयर है। ये वो शेयर है जो आगे जाकर आपको वाकई इलेक्शन के बाद अच्छी रणनीतियों के साथ मिलेगा। कंपनी की उद्देश्य बेस्ट हैं, पर उतार चढ़ाव तो कंपनी में आते ही रहते हैं, वो तो आपको झेलना पड़ेगा। पर व्यू देखो, व्यू के ऊपर आज मैंने वीडियो बनाई है, इसलिए मेरी वीडियो बनाने के माध्यम अलग हैं। कुछ लोगों को टारगेट चाहिए, कुछ लोगों को रोज़ के टारगेट चाहिए, कुछ लोगों को रोज़ पैसा चाहिए। भैया वो मेरे से नहीं होता। मैंने तो आपको ये FPO की न्यूज़ से काफ़ी अच्छी अच्छी अलग अलग प्रकार की चीज़ें बता दी हैं जिसके अंदर IREDA वर्क करेगा और वर्क करने का माध्यम ग्रीन एनर्जी को सहारा देना और पूर्णतया हरित ऊर्जा पर कंपनी है, ये समझकर आपको चलना पड़ेगा। वारी एनर्जी हो या कोई सा भी शेयर हो, रणनीति आपको समझकर चलनी पड़ेगी। बिना रणनीति समझे अपना पैसा लगाना, फिर वहाँ पर बैठकर अफसोस मनाना, ये कोई अच्छी हमारे काम नहीं है। इसलिए पैसा लगाने से पहले सोचें और देखें कि मेरे वीडियो के माध्यम आपको बचाने वाले हैं या आपको टेंशन देने वाले हैं। IREDA अपने आप में ही एक अच्छा शेयर है और आज तो उसने रंगीनता दिखाई है, फिर भी FPO लाने की मंशा कंपनी की इसी चालू वित्तीय वर्ष में, पर वो इलेक्शन के बाद होगा। अभी रणनीतियाँ आपको समझकर चलनी पड़ेगी। कोरोना का एक नया अवतार इंडिया में दस्तक दे चुका है, जो ओमिक्रॉन का एक नया सब वेरिएंट है फ्लैट, उसके ऊपर न्यूज आ रही है। कृपया फार्मा के शेयरों के अंदर अपनी दृष्टि को अलग तरीके से देखने को मिलेगा। तो आज की वीडियो से आपको IREDA समझ में आ गया है, वारी एनर्जी आपको लालच मैंने आपको समझा दिया क्या, क्या, क्या होता है लालच का तरीका, और कोरोना से आपको फार्मा की दृष्टि मिल गई है। किसी को भी खरीदने बेचने की सलाह नहीं है। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।